तो हेलो दोस्तों, एक नई वैकेंसी जो है वो Himachal Pradesh में आउट हुई है और आप सभी के लिए जो है वो इन्फॉर्मेशन वाली यह बात है कि वो गवर्नमेंट जॉब ही है। तो वेरियस कैटेगरी की आपको जो है वो वैकेंसी देखने को मिलेगी और अलग अलग डिपार्टमेंट में आपको जो है वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो आपका जो N I H E department है उसके अंदर आपको वैकेंसी देखने को मिलेगी। तो कौन सी जो है एलिजिबिलिटीज़ क्राइटेरियाज हैं इस वैकेंसी को फिलअप करने के लिए और किस प्रकार आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो, वो पूरी इन्फॉर्मेशन आपको बताई जाएगी। और नए हो जहाँ पर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पर सेट कीजिए ताकि आने वाली नोटिफिकेशंस का पता आपको जो है वो सबसे पहले पता चल सके हमारे चैनल के माध्यम से। तो चलिए आज वाला जो अपडेट आया हुआ उसकी तरफ नजर डाल लेते हैं जल्दी से और आपको बताते हैं कि किस डिपार्टमेंट में किस तरह की वैकेंसी जो है वो आउट की गई हैं। तो देख सकते हैं आप सभी इंफॉर्मेशन आप सभी के सामने है और यहाँ पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो है वो भी आप सभी के ही सामने दिख रही है इस टाइम। तो यहाँ पर एक एप्लीकेशन फॉर्म भी होगा, उसकी भी जानकारी मैं आपको दूंगा और किस प्रकार कहाँ पर आपको भेजना है वो एप्लीकेशन फॉर्म वो भी आपको बताया जाएगा। ठीक है, तो G B Pant National Institute of Himalayan Environment, जिसको एन आई एच ई के नाम से जाना जाता है, हिमाचल रीजन सेंटर मोहाल कुल्लू में जो है इनका डिपार्टमेंट उपस्थित है, वहाँ पर वैकेंसीज आउट की गई हैं। और ये आपका फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज वगैरह गवर्नमेंट ऑफ India का जो है वो एक दफ्तर है, वहाँ पर वैकेंसीज आउट की गई हैं। किस तरह की जो है वो आपकी वैकेंसीज हैं, क्या पोस्ट रहने वाली हैं, ये मेन बात यहाँ पर है कि वॉक इन इंटरव्यू के तहत ही आपकी भर्ती होगी, कोई रिटर्न वगैरह नहीं है। डायरेक्ट आपको जो है वो इंटरव्यू के लिए ही जाना और वो आपको सिलेक्ट कर लेंगे। फिर बताते हैं कि कौन कौन सी वैकेंसी होगी, ठीक है, और लास्ट डेट भी साथ साथ में बता देंगे। तो सबसे पहले वैकेंसी जो है वो जूनियर प्रोजेक्ट फेलो की होगी और नंबर ऑफ पोस्ट एक होगी, ठीक है। जूनियर प्रोजेक्ट फेलो आ गया आपका एक पोस्ट होगी, फिर आपका प्रोजेक्ट असिस्टेंट एक पोस्ट होगी, फिर आपका फील्ड असिस्टेंट एक पोस्ट होगी, फिर ऑफिस असिस्टेंट एक पोस्ट होगी। तो इन चार नंबर की पोस्ट जो है वो आपकी यहाँ पर आई हुई हैं। फिर बात करेंगे लास्ट डेट की कि लास्ट डेट कब तक है इंटरव्यू के लिए। लास्ट डेट तो क्या कहेंगे कि मतलब इंटरव्यू की डेट कब है, तो सत्रह तारीख को जो है वो आपको इंटरव्यू के लिए इन्हीं के ऑफिस में जाना होगा, ठीक है। वेन्यू आपको पता होगा, conference room G B Pant National Institute of Himalayan Environment Himachal region centre Mohal Kullu में आपको चले जाना है। सत्रह तारीख को सुबह दस बजे वहाँ पर उपस्थित हो जाना है। फिर जो मैं बात कर रहा था यहाँ पर कि आपकी आ, किस तरह के जो है वो आपके यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म दे सकते हो। ये एप्लीकेशन फॉर्म है, इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ से आप एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड कीजिए और एप्लीकेशन फॉर्म को जो है फिलअप कीजिए सही तरीके से। और फिलअप करने के बाद आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स जो है वो साथ में भेजने हैं। देखिए यहाँ पर फोटोग्राफ, इसी के साथ एफिडेविट जो होता है, carry different name, surname in your certificate, attested photocopies आपके स्कूल लीविंग हाई सेकेंडरी की जो भी होंगी वो दे, दे दीजिए। For date of birth, date of birth के लिए तो टेंथ की जो है वो ठीक होती है। फिर बाकी अटेस्टेड फोटोकॉपीज आपकी होनी चाहिए जो डिग्री की हुई है, क्योंकि यहाँ पर एलिजिबिलिटी जब मैं बताऊँगा तब आपको काम आएगी वो। B S C, M S C, M Phil की जो भी डिग्री है वो। फिर list of publication if applicable और copies of all experience certificate अगर है तो वो आप साथ में भेज दीजिए इस फॉर्म के साथ। अब बताते हैं आपको लास्ट डेट मतलब इंटरव्यू के लिए कब है। सत्रह तारीख को आपको चले जाना है 2023 में। फिर यहाँ पर जो जूनियर प्रोजेक्ट फेलो हैं उसके लिए वैकेंसी रहेगी एक और इसमें सैलरी रहेगी आपकी बीस हज़ार प्लस एच आर ए जो होगा वो per month as per institute norms जो है वो आपको दिया जाएगा। एज लिमिट है इस पोस्ट के लिए अट्ठाईस वर्ष। अब चलते हैं एसेंशियल क्वालिफिकेशन की तरफ। तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन ये है कि first class master degree in physics आपकी होनी चाहिए, ठीक है। फर्स्ट क्लास मास्टर डिग्री अगर फिजिक्स में की हुई है आपने तब आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। दूसरे नंबर की डेजिरेबल क्वालिफिकेशन क्या है? डेजिरेबल क्वालिफिकेशन यह है कि preferences will given to the candidate having work experience in aerosol studies and related modelling, ठीक है। प्राथमिकता दी जाएगी उन लोगों को जिन लोगों के पास एक्सपीरियंस है एयरोसोल स्टडीज़ में, उनको प्राथमिकता यहाँ पर दी जाएगी। और कहाँ पर आपको काम करना होगा, किस प्रोजेक्ट के अंदर, तो इसरो के जीबीपी फंडेड प्रोजेक्ट के अंदर आपको काम करने का मौका मिलेगा। फिर प्रोजेक्ट असिस्टेंट की बात करें तो चौबीस हज़ार रुपया पर मंथ आपको दिया जाएगा। एज लिमिट यहाँ पर बत्तीस रखी गई है। फर्स्ट क्लास मास्टर डिग्री आपकी इन्वायरमेंट साइंस में होनी चाहिए या फिर zoology, remote sensing and GIS, soil science science जो भी हैं वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और बाकी इनको यहाँ पर H P P C L funded project में जो है वो काम करने का मौका मिलेगा। आगे बात करें फील्ड असिस्टेंट के लिए, फील्ड असिस्टेंट के लिए बारह हज़ार रुपया जो है सैलरी दी जाएगी मिनिमम और पैंतीस वर्ष जो है उम्र रखी गई है, एज रखी गई है। इसके लिए सिर्फ जो आपकी क्वालिफिकेशन है वो है ग्रेजुएशन, ठीक है, ग्रेजुएशन और या फिर पाँच साल का एक्सपीरियंस है आपका आर एन डी बेस्ड जो इंडियन हिमालयन रीजन का जो चला हुआ था प्रोजेक्ट, उसमें अगर एक्सपीरियंस है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। और ग्रेजुएशन तो यहाँ पर रखा ही है, सिर्फ ग्रेजुएशन वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। फिर ऑफिस असिस्टेंट के लिए बात करें तो पंद्रह हज़ार रुपये सैलरी दी जाएगी, अड़तालीस वर्ष युवा उम्र होगी। इसके लिए intermediate with three years work experience in the Indian Himalayan region अगर है तो वो अप्लाई कर सकता है, या फिर ग्रेजुएशन की हुई है आपने, टू इयर्स एक्सपीरियंस है आपके पास इंडियन हिमालयन रीजन का, तब भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन जो आप सभी के लिए आउट की गई है। इस तरह की वैकेंसीज हैं, इस तरह का एप्लीकेशन फॉर्म है, इसे फिलअप कीजिए, इस तरह के डॉक्यूमेंट साथ में भेजिए और अपने साथ जब आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे तो सभी फोटोकॉपीज़ आपकी जो है वो ओरिजिनल होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है सत्रह तारीख को जब जाएंगे तो ऑल ओरिजिनल सर्टिफिकेट्स आपके पास मौजूद होने चाहिए, तभी आपको जो है वो यहाँ पर एंटर करने दिया जाएगा। और कोविड नाइन्टीन की जो है वो आपको सभी अनुपालना जो है वो करनी होगी। तो ये इन्फॉर्मेशन जो है वो आउट की गई है। और जो आप एप्लीकेशन फॉर्म को भेजोगे वो घर बैठे ही आप इन जीमेल के माध्यम से भेज सकते हो, जो जीमेल्स आपको यहाँ पर दिख रही हैं। तो इन दोनों जीमेल के ज़रिए जो है वो आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म को घर बैठे ही भेज सकते हो, ठीक है। पीडीएफ बनवा कर जो है वो इस ईमेल पर आप भेज दीजिए।